शकरकंदी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। ज़्यादातर हम सभी शकरकंदी को भून कर या उबाल कर खाना पसंद करते हैं, लेकिन क्या आपने सोचा है कि शकरकंद से भी बहुत ही टेस्टी नाश्ता भी तैयार किया जा सकता है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये शकरकंद और गेहूँ के आटे के बोंडा बनाना। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये दो शकरकंदी ली हैं। शकरकंदी को आपको अच्छी तरीके से धो लेना है क्योंकि इनमें मिट्टी वगैरह लगी रहती है, तो अच्छे से इन्हें साफ़ कर लें और फिर उसके बाद आपको शकरकंदी को छील लेना है। तो इसका जो छिलका है ना, ये हमें हटा देना है। तो अच्छी तरीके से हम इसे छील लेंगे। आसानी से छिल जाता है, कोई दिक्कत नहीं होती है। जिस तरीके से आलू छीलते हैं ना हम, उसी तरीके से इजीली ये छिल जाता है। तो यहाँ पर शकरकंद को छीलने के बाद हमें क्या करना है, इसके आगे पीछे से थोड़ा थोड़ा सा हिस्सा हटा देना है। तो दोनों शकरकंदी मैंने छील कर तैयार कर ली है। अब आपको लेना है ग्रेटर। तो मीडियम साइज़ वाला ग्रेटर ले लीजिए और शकरकंदी को घिस कर आप तैयार कीजिए। तो यहाँ पर इस तरीके से हमें इसे घिस कर तैयार करना है। ये recipe बहुत ही अच्छी है फ्रेंड्स। ये शकरकंदी का नाश्ता खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और घर में सबको बेहद पसंद आता है। तो आप भी एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस तरीके से आपको शकरकंदी को घिसकर तैयार करना है। तो मैंने दोनों शकरकंदी घिसकर तैयार कर ली हैं। शकरकंदी बहुत ही जल्दी घिसने के बाद काली पड़ने लगती है, तो यहाँ पर थोड़ा आपको जल्दी जल्दी हाथ चलाने हैं। तो मैंने शकरकंदी को एक बोल में ट्रांसफ़र कर लिया है और पहले मैं इसमें डाल देती हूँ आधा कप गेहूँ का आटा। और नाश्ता को क्रिस्पी बनाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच चावल का आटा। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप यहाँ पर थोड़ा सा अरारोट डाल सकते हैं या फिर चावल को मिक्सी के जार में डालकर पीसकर आटा तैयार करके इसमें डालें। अब हमें ये आटा शकरकंद में अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। यहाँ तक आपको थोड़ा जल्दी करना है प्रोसेस। इस तरह जब आप आटा मिक्स कर देंगे ना तो फिर ये शकरकंद काले नहीं पड़ेंगे, उसके बाद आप आराम से काम कर सकते हैं। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च, साथ ही इसमें जा रहा है बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले इसमें डाला है स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हींग, आधा चम्मच जीरा, तीन चौथाई चम्मच इसमें जा रहा है आमचूर पाउडर, एक चम्मच से थोड़ा सा कम, एक चौथाई चम्मच इसमें डाल दिया है गरम मसाला और आधा चम्मच इसमें डाला है मैंने चाट मसाला। अब सारे मसाले हमें इसमें बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स कर लेने हैं। अगर आप चाट मसाला नहीं डालना चाहते तो स्किप कर सकते हैं, इसके बिना भी ये नाश्ता तैयार कर सकते हैं। अब हमें इसमें डालना है पानी। तो यहाँ पर मैंने आधा कप पानी लिया है, लेकिन अभी मैंने थोड़ा सा ही पानी डाला है और थोड़ा सा पानी बचा लिया है। पहले हम इसे अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे।
हमें एक साथ बहुत ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालना है क्योंकि हम इसका पतला घोल नहीं बनाएंगे। हमें यहाँ पर इसे डो की तरह लगाकर तैयार करना है। तो पानी को मैंने मिक्स कर दिया है, लेकिन अभी ये सूखा है तो थोड़ा पानी और डाल देते हैं। तो थोड़ा पानी और डाल दिया और अब हम इसे हाथों से अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं। और ये देखिए, हमने अच्छे से इसे मिक्स कर लिया और एक ये डो की तरह लगकर तैयार हो चुका है। अब एकदम परफेक्ट है ये नाश्ता बनाने के लिए। अब इसमें हमें और पानी नहीं डालना है। तो अब हम इससे नाश्ता तैयार कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको हाथों पर थोड़ा सा ऑयल लगाकर हाथों को चिकना कर लेना है और इस डो में से थोड़ा सा डो लेंगे और दोनों हाथों के बीच में रखकर गोल गोल चिकनी बॉल तैयार करेंगे और फिर इस तरीके से इसे एकदम चिकना बना लेना है। रख देते हैं इसे प्लेट में। फिर से आपको बनाकर दिखा देती हूँ। ये देखिए, थोड़ा सा डो लिया और इस तरह गोल गोल हमने एकदम चिकनी बॉल बनाकर तैयार कर ली। साइज़ आप अपने अनुसार थोड़ा छोटा या बड़ा जैसा भी पसंद हो वैसा कर सकते हैं। मैंने मीडियम साइज़ की ये सारी बॉल बनाकर तैयार कर ली हैं। तो अब हम इन्हें शैलो फ्राई करेंगे। तो यहाँ मैंने पैन में ऑयल पहले ही गर्म करने रख दिया था। ऑयल मीडियम हॉट है और मैं ये बॉल इसमें डाल रही हूँ। गैस का फ्लेम भी मैंने मीडियम रखा है। आप चाहें तो इन्हें डीप फ्राई करें, बट मैं यहाँ पर इन्हें शैलो फ्राई कर रही हूँ। एक तरफ से थोड़ा सा सिकने देंगे और फिर इन्हें इस तरीके से हम पलट देंगे। सभी बॉल्स को अलट पलट कर सभी तरफ से एक जैसा कलर आने तक हम इसी तरीके से फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर आप देख ही सकते हैं कि कलर तो बहुत ही अच्छा आ रहा है। आपको एक बात का खास ध्यान रखना है कि आपको इन्हें हाई फ्लेम पर फ्राई बिल्कुल नहीं करना है। अगर हाई फ्लेम पर आप इन्हें फ्राई करेंगे तो ये बाहर से तो सिक जाएंगी, बाहर से तो अच्छा कलर आ जाएगा, लेकिन अंदर से ये कच्ची रह जाएंगी और फिर खाने में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगेंगी। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप इन्हें मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करें। अब यहाँ पर अच्छी तरीके से इन्हें घुमा घुमा कर हमें फ्राई कर लेना है। और ये देखिए, सारी बॉल अच्छी तरह फ्राई हो चुकी हैं। तो बस अब हम इन बॉल्स को प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरह सारी बॉल्स आपको फ्राई कर लेनी है। तो अब आपको शकरकंदी को केवल भून कर या उबाल कर खाने की ज़रूरत नहीं है। आप भी अपने घर पर शकरकंदी से इसी तरह टेस्टी नाश्ता बनाकर तैयार कर सकते हैं और एंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसे सर्व किया है टमाटो सॉस के साथ। आप हरी धनिया की चटनी या टमाटो सॉस जिससे भी आपको अच्छा लगे उससे इस नाश्ता को खा सकते हैं। मैं यहाँ पर आपको इसे तोड़ के भी दिखाऊंगी कि नाश्ता अंदर से कैसा बना है। ये देखिए, बाहर से बहुत ही क्रिस्पी है और अंदर से हल्का सा सॉफ्ट। तो आप भी इसे ज़रूर बनाइए। Recipe पसंद आई तो लाइक कमेंट शेयर करें। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।